तो कैसे हो मार्केट में एक न्यू एमिलेटर आया है जो बाई मच्छा आने वाला है एंड हां यार लास्ट में पोनस है जो लेट्स को यूनिटी से रिलेटेड है हां रुकना दुरू लास्ट तक अगर आपको वो चीज चाहिए बाट अगर चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब कर लो क्योंकि यार अम लोग 30K पहुंचना यार अभी तक नहीं पहुंच पा रहे है एंड यार इस्ताग्राम पर जाके फॉलो मारो मैं आपको बता दूँ अगर मान लो आपको डाउनलोड करना है तो कहां से करो के तो मैंने लिंक इन कमेंड में दे दी है तो आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हो बड़ यहां पर डाउनलोड लिंक नहीं है हां आपको यहां पर फुल इंफॉरमेशन वहां उसकी मिल जाएगी एंड अगर आपको दिक्कत आती है कि कैसे ओपन करें मेरी लिंक तो आप हाउ टो ओपन कर सकते हो और वहाँ पे देख सकते हो बट अगर आपको वहाँ से भी प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे इंस्टाग्राम पे डियम कर देना वहां मैं रिप्लाइद देता हूं हाँ दे देता हूं तो बेसिकली इसको एक स्काई लाइन का पार्ट मान सकते हो आप लोग स्काई लाइन एच एंड बात करें तो क्या-क्या मसले हैं तो जो स्काई लाइन है उसी का लाउंडा या उसी का बच्चा आप मान सकते हो स्काई लाइन एच को ठीक है चलो यह बा गेम वह करते हैं जी हा यूज़ू में दैन जो यूजू की टीम है वो इसको मान के चलो guidance कर रही है थोड़ी में जो यूजू की टीम है तो काफ़ी इन्होंने guidance दी है skyline edge को create करने में उनकी guidance में यह emulator बना है और यह काफी better हो सकता है skyline से ऐसा हम लोग कह सकते है well Mali GPU के type जितने processor होते हैं उनको चलाना थोड़ा सा मुश्किल होता है यानि मैं कहना का मतलब यह है कि Skyline जो है वो चलना थोड़ा सा मुश्किल होता है और आप लोग ने भी थोड़ा सा मतलब देखा होगा और थोड़ा सा महसूस महसूस किया अपने फोन में थोड़ा सा चेक आउट किया होगा जिनका Mali प्रोसेसर है तेन उसकी भी दिक्कत अब लगबग लगबग ठीक होने वाली है वेल कैसे Skyline Edge में Mali GPU का काफी तगड़ा वाला अपडेट आने वाला है और हाँ यार अब कह सकते हो low end device चलो इसके बारे में तो बात करेंगे लेकिन हाँ Mali GPU की वज़े से काफी दिक्कते थोड़ी से जो प्रॉब्लम हो काफी सॉल्व हो जाएगी हद तक तो जिनोंने membership ली है उनको इसका access मिलेगा वेल अभी तक तो हाँ उनको access मिलेगा किस किस डिवाइस में कौन कौन सा गेम चला है इसके बारे में मैं बात करूँगा ज्यादा गेम नहीं बताऊंगा ज्यादा आपका time waste नहीं करूँगा खाली एक दो गेम ही बताता हूँ तो जो हमारी Mario के जितने भी गेम है जितने भी गेम है अभी तक मैंने देखे इस पूरे लिस्ट में तो उसमें जो जिस फोन में वर्क किये हैं तो red magic 7 में यह गेम वर्क हुआ है और उसका जो भाई प्रोसेसर है न वो snapdragon 8g1 है तो देख सकते हो भाई कितना तगड़ा प्र Sword and Shield अभी तक का यार काफी फेवरेट आप लोगों गेम स्टोरी लाइन का इसकी तगड़ी है तो यह किस फोन में वर्क हुआ भाई तो यह भाई दो फोन में जहां तक वर्क हुआ पहला जो है वो Realme GT Neo 2 है यह अभी तक का लेटेस्ट फोन है Realme का और इसका जो भाई प्रो प्रोक हुआ है और काफी अच्छी फेस वैसे दिखा रहा है और स्क्रीन शॉट आप यहां देख ही सकते हो तो यार बहुत तगड़े तगड़े फोन है और उमीद तो लोगें डिवाइस की कम है लेकिन थोड़ी सी बात और बताता हूँ तो यहां पर हम एक इस तरह की मेंबर्शिप देखने मिलती है यहां पर जो सकायलियन की मेंबर्शिप है वह टू डॉलर पर मन्त है और तॉ यहां पर टेन डॉलर पर मंत है और एज प्लस प्रो एक्सटी आर पताने की तलंबा नाम रखा है इन्होंने 25 डॉलर पर मंत है तो यहां पर सब के अपने अलग अलग फाइदे हैं कुछ नुकसान है किसी में कुछ कमी है तो इस वज़े से यहां पर थोड़ी सप्राइज ऐस है अगर यह membership आप ले लेते हो देन उसके बाद यह personally आपको आप प्रोवाइड करेंगे और जब लेटस आएगा तो सबसे पहले आप भी को प्रोवाइड करेंगे तो ऐसा वाला यहां पर कुछ सीन हो सकता है हां confirm नहीं है लेकिन आपको आप तो प्रोवाइड करेंगे ले वेरिफाइड भी होना चाहिए तो ऐसी सारी चीज़े हैं जो कि सब के पास नहीं है और इंडिया में तो काफी कम है लेकिन है ठीक है यहां पर यह कुछ फ्यूचर में सोच रहे हैं कि गूगल मैथट का कुछ यूस किया जाए देन उसकी मदद से आप लोग पे कर लो ईज चीज़े आ गई तो काफी एजी हो जाएगा इसको मेंबर्शिप को खरीदना यह तब ही हो सकता है जब यह लोग अपना अप प्ले स्टोर पर डाले वेल देखते हैं यह कब तक होता है वेल देखा जाए तो इतने तगड़े तगड़े फोन में यह वक कर रहा है तो क्या लगता है यह लोग डिवाइस में वक करेगा क्या लगता है वक करेगा देन आप लोग यही सोच रहे होगे कि यह इतने तगड़े फोन हैं और 40-50,000 के फोन है और इसमें मतलब चल रहा ह ऐसे ऐसे बता रहे हैं क्या आपने में work करेगा ना आप लोग यह सोच रोगे नहीं करेगा well मैं काऊंगा हाँ करेगा यह well सोच रोगे यार यह क्या बोल रहे हो तो देखो यार technology advance हो रही है ठीक है technology advance हो रही है और धीरे धीरे phone launch हो रहे है अच्छे अच्छे वह भी कम prices में ठीक देन एक बात और आपको बताओं जो अपना कोई भी product कोई launch करता है देन वो चाहता है कि यह product हर बंदा यूज कर ले और अच्छे से यूज कर ले ठीक हर बंदा यूज कर ले ज्यादा से ज्यादा बंदों के पास low end device है आप यह गौर करोगे जो Mali GPU के low end device है वो ज्यादा तर आपको देखने मिलेंगे ज्यादा तर जितने भी low end device है उसमें Mali GPU लगा रहता है ज्यादा तर यही कहूंगा कि यार developers पर थोड़ा सा भरोसा रखो वह आपको दीरे दीरे अपडेट क करके यह अच्छा करके देंगे जैसे कि अपन लोगने स्काइलाइन में देखा है स्काइलाइन में भी धीरे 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 सारे गेम वर्क की हैं जो कि एकदम मस्त हैं और इसकी भी जब जब अपडेट आएगी तब तब अपन वीडियो बनाएंगा एंड हां यार यही कहू हुए हो ओ हो लाश तक रुके हुए हो तो यार बोनस आपके लिए ही है देन अगर आपको पोकेमों लेट्स गो यूनिटी जो गेम एकदम डेथ हो गई थी जिस गेम की देन वो फिर से बैक कर रहा है वेल यह पूरा लेट्स गो यूनिटी नहीं है तो फुल इंफॉमेश झाल